Hey everyone, how are you all? So कैसे हो आप लोग? सो जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है twisted love और ये बुक लिखी है ana Huang ने। सो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वीडियो देखते तो हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। आपसे रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपसे ऐसी कोई भी वीडियोस मिस ना हो। और जो लोग हमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो करना चाहते हैं उन सब के लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन में दिए, आप वहाँ जाके हमें फॉलो कर सकते हो। तो लास्ट वीडियो हमने देखी थी वीडियो नंबर थ्री, अब यहाँ से शुरुआत होती है वीडियो नंबर फोर की और यह है बुक में चैप्टर नंबर फोर और इस चैप्टर का नाम है ava. अब दो दिन हो चुके हैं, जो जॉश है ना वो सेंट्रल अमेरिका में पहुंच चुका है और जो एलेक्स है वो सारा सामान अपना लेके ना उसके घर में शिफ्ट हो चुका है, जॉश के घर में जहाँ वो पहले रहता था। और जब एलेक्स शिफ्ट कर रहा था ना तो भैया बहुत सारे लोग थे जो सामान वगैरह उसका लेके आ रहे थे। एक बहुत ही बड़ी सी टीवी लेके आ रहे थे, कोई छोटे बड़े बॉक्सेस थे। और जो एलेक्स की एस्टन मार्टिन थी ना, अब तो भैया वो उन लोगों को डेली दिखाई देती थी। अब जो ava होती है ना वो सोचती है कि भैया देखो अब सिचुएशन जो है सो है, अब इस सिचुएशन से मैं बाहर तो नहीं निकल सकती। तो वो कहते हैं ना कि भाई जब आपको लेमन्स मिले तो आप उसका लेमोनेड बना लो, तो वही सोचती है कि भाई मैं भी वही करती हूँ। अब जो आज ट्यूसडे का दिन था और ट्यूसडे को ना जो उसकी गैलरी होती थी खासकर समर्स में वो क्लोज ही रहती थी और उसका कोई फ़ोटो शूट भी नहीं था आज। तो ava क्या करती है ना वो दोपहर का सारा टाइम जो उसका सिग्नेचर होता है ना वो सबसे अच्छा बनाती थी, वो रेड वेलवेट कुकीज़ वो बनाने लगती है। और वो क्या करती है ना कुकीज़ वगैरह बना के उसको एक ना प्यारे से गिफ्ट में लिटिल बास्केट में पैक कर देती है। और जब वो सुनती है ना कि जो एलेक्स की कार है वो आके खड़ी हो गई है, उसके बाद जो दरवाज़ा है वो कस के बंद होता है, वो कहती है शिट मैं तैयार हूँ। अब जो ava होती है ना अपने आप को थोड़ी हिम्मत जुटाती है कि ठीक है भाई मैं उसको जाके ना कुकीज़ दे देती हूँ। अब ava क्या करती है ना अपने माथे से पसीना पोंछती है और वो सोचती है ना कि मैं नर्वस क्यों हो रही हूँ, मुझे बस जाना है और कुकीज़ दे देनी है। और जो एलेक्स है ना वो पिछले आठ साल से हम लोग के साथ thanks giving में डिनर वगैरह करता है, उसके पास पैसा है, गुड लुक्स है, लेकिन वो इंसान है, ख़राब ही सही लेकिन इंसान तो है। और उसके अलावा वो मेरी टेक केयर करेगा, तो भैया अच्छा है, खाली सर ख़राब करके क्या फ़ायदा। अब जो ava है ना वो यही सब चीज़ें सोचती है और जो बास्केट होती है ना जिसमें उसने कुकी रखी होती है और अपनी चाबी उठाती है, फ़ोन उठाती है और अपने घर से निकलने लगती है। फिर वो मन में सोचती है ना thank God जो jules है ना आज उसकी इंटर्नशिप का दिन है, आज छुट्टी नहीं है उसकी, क्योंकि जो jules थी ना वो पिछले दो दिन से यही गाना गा रही थी कि जो एलेक्स है वो कितना हॉट है। और हर बार ना जो ava थी उस पर चिल्ला देती थी। और ava को ना कहीं ना कहीं ये लगता था कि जो jules है वो ये बात जानबूझ को उसको कहती है ताकि वो चिढ़े, या फिर हो सकता है jules एक्चुअली में इंटरेस्टेड हो एलेक्स में। और वो सोचती है ना कि भैया मैं ये चीज़ें इमेजिन भी नहीं कर सकती कि जो मेरा बेस्ट फ्रेंड है वो हुकअप कर रहा है मेरे भाई के बेस्ट फ्रेंड के साथ, कितनी ख़राब सिचुएशन होगी, मैं इन चीज़ों में डील नहीं करना चाहती। अब जो ava होती है ना उसके घर के बाहर पहुंच जाती है एलेक्स के, और जैसी डोरबेल बजाती है वो ना थोड़ी देर खड़ी रहती है और जो एलेक्स होता है ना वो कोई जवाब नहीं देता। अब उसको ना फिर से डोरबेल बजाती है वो। अब उसके मन में लगता है ना कि कोई आ तो है नहीं रहा, मैं एक काम करती हूँ बास्केट ना मेन दरवाजे पर रख के छोड़ के यहाँ से चली जाती हूँ। अब ava सोचती है ना ये तो कायरों वाली हरकत है, मैं कायर नहीं हूँ, ज़्यादातर टाइम होती हूँ लेकिन अभी तो नहीं हूँ मैं। अब वो ना जैसी दोबारा से डोरबेल बजाती है इतने में क्या होता है, उसको ना किसी के चलने की कदम की आहट सुनाई देती है और वो ना हल्के हल्के कदमों की आवाज़ तेज़ हो रही होती है। वो समझ जाती है कि कोई आ रहा है और फिर ना दरवाज़ा खुलता है और सामने खड़ा होता है एलेक्स। और उसने ना अपनी जैकेट उतार रखी होती है, वरना वो ना हमेशा अपने ऑफिस वाले कपड़े थे वो पहन के रखता था। White Thomas pink shirt, Armani pants और शूज़ और उसकी ब्लू कलर की ब्राउनी की टाई। अब जो एलेक्स होता है ना, वो उसके बालों को देखता है जो कि उसने अपने बालों में बन बना रखा होता है, उसके चेहरे को देखता है जो कि लाल होता है पता नहीं क्यों, और उसके कपड़ों को देखता है ना, जो एवा है उसने टैंक कलर का टॉप पहन रखा था और शॉर्ट्स पहन रखे थे। अब एवा क्या करती है ना, बास्केट देने से पहले उसके एक्सप्रेशन को रीड करने की कोशिश करती है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता। जो एलेक्स के चेहरे से कुछ पता नहीं चलता ये क्या फील कर रहा है क्या नहीं। अब जो एवा है ना, वो कहती है ये मैं तुम्हारे लिए लेके आई हूँ, ये कुकीज़ हैं। और एवा मन में सोचती है ना, मैंने खाली ये बोल दिया कि ये कुकीज़ हैं, वो खुद देख भी पा रही है ये कुकीज़ हैं, मैं क्यों बोल रही हूँ ये। अब एवा बोलती है ना, ये वेलकम गिफ्ट है हमारे नेबर के लिए। अब एलेक्स कहता है अच्छा वेलकम गिफ्ट नेबर के लिए। अब एवा बोलती है हाँ, सिंस तुम यहाँ पे नए हो और हमारे नेबर भी हो, मुझे नहीं पता तुम यहाँ पे होना चाहते भी हो नहीं होना चाहते हो, मैं भी नहीं चाहती हूँ तुम यहाँ पे हो। अब एवा मन में सोचती है ना, शिट यार मैंने सच ही बोल दिया। अब एवा बोलती है ना, सिंस हम लोग पड़ोसी हैं ना, तो हम लोग को युद्ध विराम कर देना चाहिए। अब एलेक्स कहता है मुझे नहीं पता था कि युद्ध विराम ज़रूरी होता है, लेकिन हम लोग तो कोई लड़ाई कर ही नहीं रहे। अब एवा बोलती है ना नहीं लेकिन, और ना थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट होकर ये बात बोलती है। अब एवा मन में सोचती है जो एलेक्स है वो थोड़ा मेरे लिए चीज़ें डिफिकल्ट कर रहा है। फिर एवा बोलती है ना, देखो मैं तुम्हारे साथ ना अच्छा बनने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि अगले एक साल तक ना हमें एक दूसरे को झेलना पड़ेगा। मैं चाहती हूँ कि हमारी ज़िंदगी थोड़ी आसान हो जाए। एक काम करो, कुकीज़ लो, तुम्हें खाना है तो खाओ, नहीं खाना तो फेंक देना, या फिर जो तुम्हारा पालतू जानवर है सांप नगीनी उसको खिला देना, कुछ भी करो। अब जो एलेक्स होता है ना उसको देखता है, कहता है तुम क्या तुम मुझे वोल्डेमॉर्ट से कंपेयर कर रही हो, जो हैरी पॉटर में वोल्डेमॉर्ट होता है। अब एवा बोलती है क्या नहीं, और मन में सोचती है ना हाँ कर तो रही हूँ मैं। फिर एवा बोलती है ना मैं तो बस एक सांप को ना एग्जाम्पल के तौर पे बता रही हूँ, तुम उनमें से नहीं हो जो बहुत एकदम शांत वाले जो जानवर होते हैं ना पेट, तुम वो रखो। अब एलेक्स कहता है ना हाँ तुम सही तो हो उस बात में, लेकिन मेरे पास सांप भी नहीं है। और ना उसके हाथ से वो बास्केट ले लेता है कुकीज़ की और कहता है ना थैंक यू। अब जब एवा सुनती है ना थैंक यू, वो उसको देखती है कि भाई alex volkov ने मुझे थैंक यू कहा, मैंने तो उम्मीद भी नहीं करी थी मुझे थैंक यू बोलेगा। मैं तो ये सोच के आई थी कि भाई ये कुकीज़ लेगा और मेरे मुंह पे ना दरवाज़ा बंद कर देगा और कुछ भी नहीं, क्योंकि आज तक ना इसने मुझे कभी थैंक यू नहीं बोला, सिवाय एक बार के जब हम लोग खाने की टेबल पे बैठे थे और इसने मुझसे पटैटो मांगे थे, मैश्ड पटैटोज़, और मैंने उसको दे दिए थे और मैंने उस दिन पी रखी थी, मुझे याद भी नहीं था कि क्या हुआ था उस दिन, बस इसने तब मेरे को थैंक यू बोला था। अब जो एवा होती है ना वो ऐसी गेट पे खड़ा हुई होती है। अब एलेक्स बोलता है ना क्या तुम अंदर आना चाहोगी?
अब तो भैया जो एवा होती है उसको लगता है क्या मैं सपना देख रही हूँ, ये सपना नहीं हो सकता, क्योंकि भाई एलेक्स मुझे अपने घर में इनवाइट कर रहा है, मैं उसके घर में झांकने वाली हूँ। और ये तो ना सोच पाना ही बड़ा मुश्किल है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन जितनी मुश्किल नहीं होती जितना मुश्किल ये सोच पाना है। फिर वो ना अपने आप को हल्का सा पिंच करती है, उसको ख्याल आता है कि नहीं मैं रियलिटी में ही हूँ। और उसके मन में ये लगता है ना कहीं ऐसा तो नहीं कुछ एलियंस वगैरह ने उसको किडनैप कर लिया हो और जो असली वाला एलेक्स हो उसको अपने साथ ले गए हो, नकली एलेक्स यहाँ पे छोड़ दिया हो ताकि ये अच्छे से लोगों के साथ व्यवहार कर सके। अब जो एवा होती है कहती है हाँ क्यों नहीं, और ना वो बड़ी एक्साइटेड होती है कि भाई एलेक्स के घर के अंदर जाएगी, वो देखेगी कि इसने अपने घर को कैसा बना दिया, क्योंकि जॉश का जो घर था वो तो पहले बड़ा ख़राब सा था, अब वो देखना चाहती है कि इसने कैसे घर को बना दिया। और उसको ना दो दिन हो गए हैं, वो उम्मीद कर रही थी एवा कि भाई जब मैं घर के अंदर जाऊंगी तो हर तरफ बॉक्सेस वगैरह पड़े होंगे, सब कुछ सामान यहाँ वहाँ फैला हुआ होगा। लेकिन जब एवा अंदर जाती है ना तो वो देखती है कि भैया सारा सामान बहुत अच्छे से सजा वजा के रखा हुआ होता है, और वो सामान ऐसे रखा हुआ होता है कि कोई कई सालों से यहाँ पे रह रहा हो। एक स्लीक ग्रे कलर का काउच होता है और लगभग अस्सी इंच की तो टीवी होती है बहुत बड़ी सी लिविंग रूम में, और बड़े प्यारे से उसने कॉफ़ी टेबल लगा रखी होती है वाइट कलर की, प्यारे से लैंप लगा रखे होते हैं, और जो जॉश की पेंटिंग होती है ना वो भी वहाँ पे होती है। एक एस्प्रेसो मशीन होती है किचन में, और एक ग्लास टॉप टेबल होता है, वाइट कलर के कुशन्स होते हैं डाइनिंग रूम में। और ज़्यादा कहूँ फर्नीचर की तो ज़्यादा फर्नीचर नहीं था उसके पास, क्योंकि जो जॉश था ना वो पुरानी चीज़ें बहुत इकट्ठी कर लेता था। रैंडम बुक्स हो गई, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट हो गए, या फिर जहाँ पे वो ट्रैवल करता था कुछ वहाँ से ले आया। अब एवा बोलती है ना तुम बहुत ही कम सामान यूज़ करते हो है ना। अब जो एवा है ना उसकी नज़र एक चीज़ पे जाती है जो कि एक मेटल का बना हुआ होता है कुछ, और वो ऐसा होता है ना कि भाई दिमाग फट के कुछ उसके दिमाग से निकल रहा है। अब एवा सोचती है कि भैया ये तो बहुत महंगा लग रहा है और ये इतना महंगा होगा जितने मेरे पूरे महीने का रेंट ना हो। अब एलेक्स बोलता है ना मुझे पसंद नहीं है कि मैं चीज़ें इकट्ठी करूं जिनको मैं कभी यूज़ भी ना करता हूँ या फिर मैं इंजॉय करता हूँ। अब एलेक्स क्या करता है ना, जो कुकीज़ होती है वो कॉफ़ी टेबल पे रखता है, बार काउंटर पे जाता है, कहता है ड्रिंक्स पियोगी? अब एवा बोलती है नहीं थैंक्स। अब जो एवा होती है ना वो काउच पे बैठ जाती है, उसको समझ नहीं आता है मैं क्या बोलूँ। अब जो एलेक्स होता है ना अपने लिए विस्की डालता है ग्लास में और उसके ना सामने आके बैठ जाता है। और जब वो सामने बैठा होता है ना तब भी एवा को ना उसके परफ्यूम की खुशबू आ रही होती है, एकदम वुडसी सी कलौंज, बड़ी प्यारी सी स्मेल आ रही होती है। और एवा का मन करता है ना इतनी प्यारी खुशबू आ रही है, मेरा मन कर रहा है ना इसकी गर्दन में मैं अपना मुंह डाल दूँ। अब एलेक्स बोलता है ना रिलैक्स, मैं तुम्हें काटने वाला नहीं हूँ। अब एवा बोलती है ना मैं रिलैक्स ही हूँ। अब एलेक्स बोलता है ना जो तुम्हारे हाथ है ना वो बिल्कुल सफ़ेद हो चुके हैं। और जो एवा होती है ना उसने काउच को इतनी ज़ोर के पकड़ रखा होता है ना कि उसके हाथ पूरे सफ़ेद हो गए होते हैं। अब एवा कहती है ना मुझे अच्छा लगा तुमने घर को काफ़ी अच्छे से सजा वजा लिया। और वो सोचती है ना फालतू बकवास कर रही हूँ मैं और कुछ नहीं। लेकिन वो फिर बोलती है ना एवा कि तुम्हारे घर में कोई भी फ़ोटोज़ नहीं है, क्योंकि एवा को ये लग रहा था ना कि इसके पास सामान तो सारा है, ये ऐसा लग रहा है ना किसी मॉडल का शोरूम हो, लेकिन ना इस घर में कोई घर वाली बात ही नहीं थी।
अब एलेक्स बोलता है ना कि फ़ोटो की क्या ज़रूरत है। अब एवा मन में सोचती है, क्या ये मजाक कर रहा है क्या मेरे साथ? मजाक नहीं कर रहा होगा, क्योंकि एलेक्स कभी मजाक नहीं करता, बस एक बार कार में देख के उसने स्माइल करा था और कुछ भी नहीं। अब एवा बोलती है ना, यादों के लिए, ताकि हम लोगों को याद रख सकें, इवेंट्स को याद रख सकें। अब एलेक्स बोलता है ना, मुझे उसके लिए फ़ोटोज़ की ज़रूरत नहीं है, मेरा जो दिमाग है ना वही काफ़ी है। और ना अपने दिमाग की तरफ इशारा करके कहता है। अब एवा बोलती है ना, सबकी जो यादें हैं ना वो धुंधली हो जाती हैं, लेकिन फ़ोटोज़ नहीं। अब एलेक्स बोलता है ना, मेरी नहीं। अब वो क्या करता है, जो उसका खाली गिलास होता है ना वो कॉफ़ी टेबल पे रख देता है। अब एलेक्स बोलता है जो मेरा दिमाग है ना वो बहुत अच्छा है। अब एवा बोलती है किसी को अपने बारे में बहुत ज़्यादा अहंकार है। अब जो एलेक्स होता है कहता है नहीं, मैं अपने बारे में ज़्यादा बड़ा चढ़ा के कुछ नहीं कह रहा हूँ, मेरे को ना हाइपरथेमेशिया है, या फिर तुम एच एस ए एम कह सकती हो, जिसकी फुल फॉर्म होती है हाईली सुपीरियर ऑटोबायोग्राफिकल मेमोरी, तुम उसको पढ़ लेना। अब जो एवा होती है वो एकदम से रुक जाती है, उसने कभी ये उम्मीद ही नहीं करी होती कि कुछ ऐसा बोलेगा। फिर वो बोलती है ना, यू तुम्हारी जो मेमोरीज हैं वो फोटोग्राफिक हैं। अब एलेक्स कहता है नहीं, ये अलग है। जो लोग होते हैं ना जिनकी फोटोग्राफिक मेमोरी होती है, वो कोई भी एक सीन को देख के ना सब कुछ वो याद कर लेते हैं शॉर्ट टाइम में। लेकिन जिनके पास एच एस ए एम होता है ना, वो एक सीन को देख के वो सारा कुछ ना उनके दिमाग में चलता है, एक एक छोटी छोटी बातें, हर एक डिटेल, हर एक इमोशन। और वो ना ये बात बिल्कुल सीरियस होके बोल रहा होता है। फिर एलेक्स बोलता है ना, फिर वो चाहें या ना चाहें। अब एवा बोलती है जो जॉश है उसने तो कभी ये चीज़ बताई नहीं मुझे। और जो जॉश और एलेक्स थे ना वो पिछले दस साल से दोस्त हैं, लेकिन आज तक ये चीज़ कभी एवा को पता ही नहीं थी। अब एलेक्स बोलता है ना, जॉश तुम्हें सब कुछ नहीं बताता। अब एवा मन में सोचती है ना कि मैं तो कभी सुना ही नहीं हाइपरथर्मेशिया के बारे में, और ये ना बहुत ही अजीब सा लग रहा है, ऐसा लग रहा है कोई मैं साइंस की मूवी देख रही हूँ, लेकिन अगर एलेक्स बोल रहा है ना तो ये सच ही बोल रहा होगा, और ये सब कुछ याद कर सकता है। और जो उसका दिल है ना बहुत तेज़ी से धड़कने लगता है। वो सोचती है ना कितना अच्छा भी है और ये ख़राब भी, क्योंकि अच्छा इसलिए मेरे दिमाग में भी ना बहुत सारी ऐसी मेमोरीज है जो मैं भूल जाती हूँ, वो मैं याद करना चाहती हूँ लेकिन मैं, मैं भूल जाती हूँ। अगर मेरे पास कुछ ऐसी शक्ति होती ना तो मैं अच्छी अच्छी सारी मेमोरीज याद कर लेती, लेकिन जो ख़राब वाली मेमोरीज है ना वो मैं कभी सोचती भी नहीं अपनी ज़िंदगी में, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में बहुत सारी ख़राब चीज़ें हुई हैं। और जो भी सारी ख़राब चीज़ें हुई है ना वो मेरे जब मैं नौ साल की थी ना उससे पहले पहले हुई थी, और नौ साल से पहले का तो मुझे कुछ याद भी नहीं है। अब एवा उससे पूछती है ना कैसा लगता है फिर। अब एवा मन में सोचती है कितनी अजीब बात है कि मैं और एलेक्स यहाँ पे एक दूसरे के सामने बैठे हैं, एक मैं लड़की हूँ कि भाई मुझे तो कुछ याद ही नहीं रहता, और एक एलेक्स है जिसको सब कुछ याद रहता है। अब एलेक्स ना थोड़ा सा आगे झुकता है और ना वो दोनों काफ़ी एक दूसरे के पास होते हैं। एलेक्स बोलता है ना ऐसा लगता है कोई मैं पिक्चर देख रहा हूँ अपने बारे में अपनी आंखें बंद करके। कई बार तो ऐसा लगता है ना ये ड्रामा है, कई बार ऐसा लगता है ये बहुत ही भयावह है, कोई डरावनी चीज़ है।
अब जो एवा है ना, ये सुन के थोड़ा सा घबरा भी जाती है, उसको ना पसीना आने लगता है उसके सीने पे, और जो उसका टॉप होता है ना उसके सीने से चिपक जाता है। अब एवा पूछती है कॉमेडी या फिर रोमांस, और ये ना पता नहीं क्यों उसने मजाक के तौर पे पूछ लिया होता है। अब इनको क्या होता है, कार की ना कहीं हॉर्न की आवाज़ सुनाई देती है। जो एलेक्स है ना उसकी आंखें एकदम गेट के बाहर की तरफ जाती हैं, और जो पसीना होता है ना उसकी गर्दन से होता हुआ ना उसके ब्रेस्ट में जा रहा होता है, और जो एलेक्स होता है ना वो ये चीज़ देख रहा होता है। अब जो एलेक्स है ना उसके चेहरे पे हल्की सी स्माइल आती है, कहता है तुम घर जाओ एवा और परेशानियों से थोड़ा दूर रहना। अब जो एवा है ना उसको एक मिनट लगता है थोड़ी हिम्मत जुटाने में, वो काउच से उठती है और एक बार उठती है ना वो फटाफट उसका दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा होता है, उसके पैर काँप रहे होते हैं, और वो सोचती है ना कि भले ही मैं एलेक्स से कुछ देर के लिए क्यों ना मिलूँ, लेकिन जब भी मैं उससे मिलती हूँ ना मैं बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाती हूँ, कई बार तो डर भी जाती हूँ। और फिर वो ना एवा वहाँ से निकल के चली जाती है और फिर वो सोचती है कि मैं ना कभी इतना ज़िंदा मैंने महसूस कभी नहीं करा। तो इस नोट पे होती है ये वीडियो ख़त्म, एंड आई होप सो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.